पुलिस कश्टडी में कीट नाशक निजल कर अपनी पुलिस जान दे दी है अब इसे पुलिस का खौप कहें या पुलिस की लापरवाही लेकिन मामले के वद पुलिस के हाथ पाउं फूल गए है आरोपी ने अपनी पतनी के साथ मार पीड की ती जिसका मामला महिला पुलिस थाने में दर्ज किया गया था जिस पर पुलिस ने उसे हिरास तो यह काम क्या करते थे घर मेरे ते यह से पड़े बड़े बच्चे कितने दो लड़ते हैं पुलिस टीम उसे उसके घर पतनी की मारपीट में प्रियोख किया गया हतियार को बरामत करने ले गई थी जहां उसने अपने कपड़े ले जाने का बहाना बनाया और कमरे में अकेला चला गया पहले से ही रखा कितना सक उसने कमरे के अंदर निगल लिया जब तक उसे दिखा गया उसके मूँ से जग निकल रहा था और थोड़ी ही देर में उसने दम तोड़ दिया इस पुरे मामले की पुलिस ने नाई चांच शुरू करवा दी है आप पंचयत करदा 9 अब चय्वत आँ आने जी आप यस पुटरा आने जी आफ़ चब बाके पुटर अच्छरी ने जब चांच ची कोंसी पंचयत कीजिए अच्छ ही अच्छी अच्छी अच्छा कैसे को क्या जी फिर है पुर्स वाले उदर खटे थे दोनों लड़के इसाब अपने कारभई कर रहे थे आप यह वही थे उस टैमजी तो उसने बोला कि मैं कपड़े लेके जाने कल के लिए मतलब बदलें चेंज करने कपड़े तो उसी दरान मतलब क्या है उसने कारभई किया और यह लड़के जब 45 वर्सिय हरी कृष्ण राम शहर के सांगरी गाउं का रहने वाला था अपनी पतनी के साथ उसने मारपीट की थी तो रान अपनी पतनी का दाथ भी उसने तोड़ दिया था मामला पुलिस के संग्यान में पहुंचा और पुलिस ने आरोपी हरी कुष्ण को हिरासत में लिया उसे अदालत में 21 सितंबर तक की पुलिस रिमान पर भेजा था पुलिस टीम आरोपी से उसके पतनी के साथ मारपीट में इस्तेमाल हाथियार परामज करने के लिए उसे पैत्र गाउन ले गई थी जहां पर यह हाथसा हो गया बताया जाता है कि घर में रखा करीब 250 ग्राम कीट नाशक उसने निगल लिया इसके कारण उसकी मौके पर ही मौत हो गई फिल वक्त पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पुश्माडम के लिए नालागर के सिविल एस्पताल भिजवा दिया है आपको हमारे परियास कैसा लगा नीचे कमेंड बॉक्स में जागे कमेंड करना ना भूले साथी बैल आइकन को दबाए ताकि हमारी लेटेस्ट ख़वरे आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे इसके साथी लेटेस्ट आउनाइन ख़वरों के लिए आमारी वेब साइट में जाए एक क्रेटिव न्यूज एक्सपर्ट